और रहाए तो एक प्वेशन अबाव 43 उतनको एक इलिप्स की एक्वेशन के रखी है और पूछा है कि ये इलिप्स अगर एक रेक्टेंगल के अंदर इसक्राइब है तो प्लियरली इस पॉइंगल कुछ ऐसा वज़े रहेगा अगर इस पॉइंट की बात करें 3,0 डियर एक्सिस का पॉइंट इस वोड़ बी-3,0 इस वोड़ी जिस वोड़ी 0,2 तो एक रेक्टेंगल है जो इसको इंस्क्राइब कर रहा है अब अनादर इलिप्स की एक एक इसेंटरिशीव कुछ यह कैसा इस जो इस रेक्टेंगल के चारों पॉइंट से तो पास कर रहा है ठीक है रेक्टेंगल यो इस तरही की शेप का होगा जो clearly ये point 0,4 से पास कर रहा है और rectangle की चारों point से वर्टिसे से भी पास कर रहा है Let's suppose equation Let equation of required ellipse x2 by a2 plus y2 by b2 equals to 1 अब दे रख हैंगे point 0,4 से पास हो रहा है Because this passes through 0,4 तो 0,4 का satisfy करा देंगे Because passes through 0,4 तो जहां से देखिए ये तो 0 में जाएगा 4 square 16, 16 by b square equal to 1 यानि clearly b square comes out to be 16 Hence equation of ellipse becomes x2 by a2 plus y2 by 16 equals to 1 और कोई condition question नहीं दे रखी सिवाए इसके की 4 वर्टिस से पास होता है तो जहां से देखिए हम इसमारे rectangle की वर्टिस की बात करेंगे X coordinate would be 3 and y coordinate would be 2 So 3,2 Because also passes through 3,2 अब उतने पास सिर्फे एक parable ने गया एक 3 वर्ट उसे पास कराती अपके एक ही equation एक ही value मिल जाएगी एक ही value वापे substitute कर देगी अपने को ellipse में लिया पुछा है eccentricity तो जैसे 3 वर्ट उसे पास कराएगे 9 by a square plus 4 by 16 equals to 1 यहां से a square मिल जाता है अपने को 12 चीक है और पुछा गया eccentricity eccentricity is under root of 1 minus major axis minor axis upon major axis square so that would be under root of 1 minus 12 upon 16 whole square अपन बोल सकते है so this value comes out to be half so eccentricity की value वाजाती है 1 by 2 जो किया अपना option number C hence we can say that answer would be C C option is correct thank you